Hello नमस्कार दोस्तों। देखिए बहुत सारे एग्जाम आने वाले हैं अगले चार से पांच महीने के अंदर। चार से पांच महीने में बहुत एग्जाम आएंगे, जैसे यूपी पीसीएस, बीपीएससी, आपका सैनिटरी ऑफिसर का एग्जाम, आपके लेखपाल का एग्जाम, बहुत सारे एग्जाम चार पांच महीने के अंदर आने वाले हैं। और अभी से अगर आप बहुत ही अच्छी मेहनत करते हैं तो चार पांच महीने में सारे सब्जेक्ट तैयार कर सकते हैं। और खास करके प्रीलिम्स के लिए तो आराम से जो है कोई भी एग्जाम चार पांच महीने में निकाला जा सकता है। तो अगर आपका एग्जाम जून में होने वाला है तो अगर आप अभी से लगते हैं बहुत ही अच्छी तरीके से साथ में जुड़े रहिए तो Indian Polity और ज्योग्राफी दो सेक्शन में बड़ी आसानी से कवर कर दूंगा और पूरी तरीके से इससे आने वाले सारे क्वेश्चन आप करते चले जाएंगे। करंट अफेयर भी जल्दी शुरू करने वाले हैं हम, और आपको वो भी फॉलो करना है ताकि आप करंट अफेयर में जो काफी अच्छे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, खासकर यूपी पीसीएस में तीस से चालीस क्वेश्चन के बीच में करंट अफेयर से रहते हैं, वो भी सारे क्वेश्चन आप लोग कर ले जाएंगे। चलिए अभी स्टार्ट करते हैं हम लोग इंडियन काउंसिल एक्ट ऑफ 1861। अभी तक हम लोगों ने देखा कि 1857 में जो है यहाँ पर क्रांति होती है और क्रांति के बाद 1858 में एक एक्ट लाया गया है जिसके द्वारा कंपनी का रूल समाप्त कर दिया गया है। और कंपनी का रूल समाप्त करने के बाद वहां पे किसका, जो वहां की रानी है उसका जो है यहाँ पे शासन स्टार्ट हो जाता है। ब्रिटेन की जो रानी उसका शासन यहाँ पे स्टार्ट होगा, क्राउन का शासन आप कह सकते हैं कि स्टार्ट हो जाता है। अब इसमें बहुत सारे चेंजेस किए गए, लेकिन वो जो चेंजेस थे वो बहुत सफिशिएंट नहीं थे। तो 1861 में एक नया एक्ट लाया गया और इस एक्ट के द्वारा कुछ इंडियंस को अपीज करने का भी प्रयास किया गया। अब चूंकि ये लोग नहीं चाहते थे कि फिर इस तरीके की कोई क्रांति हो, तो ऐसा कुछ करना था, तो इन्होंने क्या किया कि सबसे पहले एक नॉन ऑफिशियल मेंबर को इंट्रोड्यूस कराया, कहां पर, एग्जीक्यूटिव काउंसिल में। यानी कि अब ये जो चाहते थे कि देखो एक चीज याद रखना है कि एग्जीक्यूटिव का क्या मतलब होता है, मैंने आप लोगों को बताया था इसके पहले भी। एग्जीक्यूटिव का मतलब होता है कार्यपालिका और लेजिस्लेचर, लेजिस्लेचर का मतलब होता है आपका विधायिका। तो जहां पर भी लेजिस्लेटिव काउंसिल का मतलब शब्द आएगा उसका मतलब होता है विधान परिषद, और जहां पे एग्जीक्यूटिव काउंसिल का मतलब होता है आपका कार्यपालिका परिषद जो होता है उसकी बात हम लोग यहाँ पे करने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम जो सबसे पहले जो नॉन ऑफिशियल मेंबर इंट्रोड्यूस किया गया, कब किया गया, 1861 में। अब ये जो वॉइसरॉय था ये किसी एक व्यक्ति को लेजिस्लेटिव काउंसिल के अंदर जो है इंडियंस को अपॉइंट कर सकता था, ठीक है ना। अब यहां पर देखिए जो प्रोविंसेस हुआ करते थे वहां पर भी अगर लेजिस्लेशन स्टार्ट करना था तो उसके पहले गवर्नर जनरल के जो सहमति लेनी वो आवश्यक थी।
अब 90 जो 1862 में जो लॉर्ड कैनिंग, जो फर्स्ट वायसराय ऑफ इंडिया था, उन्होंने कुछ लोगों को जो है नॉमिनेट किया लेजिस्लेटिव काउंसिल के लिए। अब लेजिस्लेटिव काउंसिल ने किसको नॉमिनेट किया, क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो बनारस के राजा, महाराजा ऑफ पटियाला और सर दिनकर राव, ये तीन लोगों को लेजिस्लेटिव काउंसिल के लिए अपॉइंट किया गया। और इसके द्वारा कुछ चीजें रिस्टोर की गई। याद करिए सेंट्रलाइजेशन मैंने बताया था कि फाइनल सेंट्रलाइजेशन इन्होंने किया था, वो 1833 के द्वारा किया था, जिसमें बॉम्बे और मद्रास जो प्रोविंस थे उनके जो गवर्नर थे उनकी शक्तियां समाप्त कर दी गई थी, लेजिस्लेचर पावर समाप्त कर दिया गया था। अब वहां के जो प्रेसिडेंसीज थी, वहां के जो पावर्स थे उसको रिस्टोर किया जाता है 1862 के द्वारा। अब यहाँ पर एक लेजिस्लेटिव काउंसिल बंगाल के अंदर भी बनाया जाता है। कब बनाया जाता है? 1862 में। वैसे ही एनडब्ल्यूएफपी, इसका मतलब होता है नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस, यहाँ पर भी लेजिस्लेटिव काउंसिल क्रिएट किया जाता है। कब? 1866। अब ये जो एनडब्ल्यूएफपी है ये कहां पर था? तो आज का जो खैबर पख्तूनख्वा का जो क्षेत्र है पाकिस्तान के अंदर आज मौजूद है। कई बार आप लोग न्यूज सुनेंगे तो आपको ये दिखाई पड़ेगा कि देखिए वैसे तो पाकिस्तान में ज्यादातर धमाके की ही न्यूज आती है, तो उस धमाके की न्यूज आप अगर कवर करेंगे तो आपको कई बार खैबर पख्तूनख्वा का नाम भी सुनाई पड़ेगा। और पंजाब के अंदर यही लेजिस्लेटिव काउंसिल क्रिएट की जाती है इसी एक्ट के द्वारा बाद में 1897 के अंदर। ठीक है, अब इस एक्ट के द्वारा एक नया काम किया जाता है, उसका नाम था पोर्टफोलियो सिस्टम इंट्रोड्यूस कर दिया जाता है। पोर्टफोलियो सिस्टम क्या होता है? पोर्टफोलियो सिस्टम होता है कि जैसे मान लीजिए आज देखिए तो हमारे पास स्पेसिफिक मंत्रालय होते हैं, जैसे एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री अलग है, फाइनेंस मिनिस्टर अलग है, होम मिनिस्टर अलग है। इन लोगों के पास कुछ कार्य है, स्पेसिफिक कार्य है, डिफेंस मिनिस्टर अलग है। अब इनको क्या अलग अलग सब्जेक्ट दे दिया गया और उसके लिए एक व्यक्ति को इंचार्ज बनाया गया, यानी कि यहाँ पर जो एक एक मेंबर थे उनको प्लेस किया गया किसके लिए? स्पेसिफिक डिपार्टमेंट्स के लिए। जैसे आज का एग्रीकल्चर मिनिस्टर है, वैसे ही वहां रेलवे मिनिस्टर होता है, वैसे ही वहां पर अलग अलग पोर्टफोलियो बनाया गया और उसको किसी ने एक एक मेंबर को उसका इंचार्ज बनाया गया, तो इसी को कहा जाता है पोर्टफोलियो सिस्टम। अब जो है लॉर्ड कैनिंग ने जो पोर्टफोलियो सिस्टम इंट्रोड्यूस किया था, और वो कब किया था? 1859 में किया था, और जिसको आपके 1861 के एक्ट के द्वारा इसको लीगलाइज किया गया था जब ये एक्ट बन गया था। इंट्रोड्यूस तो पहले किया था लेकिन एक्ट यहाँ पर 1861 में बन जाता है, ठीक है ना। और इसी एक्ट के द्वारा जो 1861 का एक्ट है, इसके द्वारा जो वॉयसराय है उसको ये पावर दी गई कि वो ऑर्डिनेंस जारी कर सकता है। अब ऑर्डिनेंस क्या है? ऑर्डिनेंस एक पावर है जिसमें आप लेजिस्लेटिव काउंसिल की सहमति के बगैर सीधे आदेश देकर जो वायसराय था वो कोई भी नियम बना सकता था। और देखिए जैसे आज का प्रेसिडेंट, अगर जब हम लोग प्रेसिडेंट के बारे में जब चर्चा करेंगे तो आपको मैं बताऊंगा कि आर्टिकल 1 2 3 123, इसके अंतर्गत हमारे जो राष्ट्रपति हैं इनको भी ऑर्डिनेंस जारी करने का पावर होता है। अब उसके बारे में डिटेल हम चर्चा वहीं पर करेंगे। अब हम लोग बात करते हैं 1892 के एक्ट की। इसके बाद जो इंपॉर्टेंट एक्ट आया था वो 1892 में। अब ये इसने क्या किया कि लेजिस्लेटिव काउंसिल है उसको कुछ और पावर दे दिया। अब ये पावर क्या था, बजट के ऊपर ये डिस्कस कर सकते थे और क्वेश्चन भी पूछा जा सकता था। देखिए इसके पहले ना तो बजट पे डिस्कशन थी ना तो क्वेश्चन पूछा जा सकता था, लेकिन अब इसके द्वारा बजट पर डिस्कशन होगा, क्वेश्चन पूछा जा सकता है, हालाँकि चेंज करने का पावर अभी भी नहीं मिले था, ठीक है ना। और इन्होंने क्या किया, this act also provides for the nomination of some non official member to the legislative council by viceroy. तो वॉइसराय कुछ नॉन ऑफिशियल मेंबर को क्या कर सकता था, लेजिस्लेटिव काउंसिल के लिए नॉमिनेट कर सकता था, मनोनीत कर सकता था, ठीक है ना। और किसके कहने पर, ये प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल के कहने पे, यानी कि जो प्रांतों के अंदर वहां पे विधान परिषद हुआ करता था उसके द्वारा रिकमेंड अगर किया जाए, अनुशंसा दी जाए, तो वॉइसराय उनको अपॉइंट कर सकता था। इसके अलावा यहाँ पर इनकी जो लेजिस्लेटिव काउंसिल के जो मेंबर थे इनको अलाउ किया गया कि वो सप्लीमेंट्री क्वेश्चन पूछ सकते थे, ठीक है ना। इसके पहले ऐसा कोई भी नियम नहीं था, ठीक। अब ये जो, जो मेंबर थे ये लोग रिजोल्यूशन लाने के का भी इनको अधिकार दिया गया कि बजट के ऊपर रिजोल्यूशन ला सकते हैं, लेकिन कुछ क्षेत्रों में इनको रिजोल्यूशन लाने की छूट नहीं दी गई, जैसे आर्म फोर्सेज, फॉरेन अफेयर्स या इंडियन स्टेट। तो आज भी अगर आप देखें तो पार्लियामेंट के अंदर रिजोल्यूशन लाया जाता है, अगर कुछ नियम कानून बनाने होते हैं तो उसके लिए, या किसी और चीज पे चर्चा करना होता है तो उसके लिए। तो वैसे ही बजट के ऊपर तो ला सकते थे, लेकिन कुछ स्पेसिफिक चीजों के लिए वो रिजोल्यूशन नहीं ला सकते थे, ठीक। अब देखिए इस एक्ट के द्वारा वॉइसराय जो है एसोसिएट कर सकते थे किसी इंडियंस को एग्जीक्यूटिव काउंसिल में। देखो लेजिस्लेटिव काउंसिल अलग था और एग्जीक्यूटिव काउंसिल अलग है, ठीक है ना। तो वॉइसराय अलग अपॉइंट कर सकते थे। और ऐसे पहले जो व्यक्ति थे जिनको अपॉइंट किया गया था वो कौन था, सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा, जो कि सबसे पहले इंडियन थे जिनको वॉइसराय एग्जीक्यूटिव काउंसिल के अंदर जो है अपॉइंट किया गया था, इनको ज्वाइन कराया गया था। बात समझ में आई? देखिए 1992 का जो एक्ट था, 1892 का एक्ट था, इसी के द्वारा पहली बार वोटिंग राइट भी मिली थी, लेकिन इतनी कोई बड़ी वोटिंग राइट नहीं दे दी गई थी कि जिसको बहुत चर्चा हो। लेकिन हाँ, अगर आपसे पूछा जाए कि पहली बार वोटिंग राइट जो है वो कब प्राप्त होती है, तो 1892 के एक्ट के द्वारा प्राप्त होती है। अब इसके बाद जो नेक्स्ट हमारा इंपॉर्टेंट एक्ट है वो है आपका मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म या मिंटो मॉर्ले रिफॉर्म इसको कहा जाता है। अब ये मिंटो क्या थे? ये मिंटो थे वॉइसराय। मिंटो क्या थे? वॉइसराय। और मॉर्ले जो थे वो क्या थे? सेक्रेटरी ऑफ स्टेट। मैंने आपको बताया था सेक्रेटरी ऑफ स्टेट का पोस्ट कब बनाया था, तो 1958 के एक्ट के द्वारा बनाया था, ठीक है ना। अब आप लोग कमेंट में बताइए कि इनके जो काउंसिल हुआ करती थी, वो जो सेक्रेटरी की जो काउंसिल हुआ, इंडियन काउंसिल जिसको कहा जाता था, उसमें कितने मेंबर होते थे इनको मदद करने के लिए, ठीक। चलिए अब आगे देखते हैं कि जो आपको लेजिस्लेटिव काउंसिल है, इसमें जो मेंबर्स थे उसमें नॉन ऑफिशियल मेंबर्स की संख्या और बढ़ाई गई, जिनकी और ये टोटल संख्या 16 से कितनी हो गई, 16 से 60 हो गई, ठीक है ना। और इसी तरीके से an element of election was introduced at the central legislative council. Central legislative council में इलेक्शन का इनको इंट्रोड्यूस किया गया, लेकिन अभी भी ऑफिशियल में जो मेजोरिटी हुआ करती थी उसको मेंटेन रखा गया। ऑफिशियल मेजोरिटी का मतलब ये हो गया जैसे आपके आईएएस पीसीएस ऑफिसर जो होते हैं, जो वहाँ के सिविल सर्विसेज में थे, उनकी मेजोरिटी को अभी भी यहाँ पर मेंटेन किया गया था। इसके बाद जो 1909 का जो एक्ट आया था, इसके द्वारा कम्युनल रिप्रेजेंटेशन को इंट्रोड्यूस किया गया था और इसमें मुसल-, मुस्लिम्स के लिए अलग एक सेपरेट इलेक्टोरेट की व्यवस्था की गई थी। अब ये सेपरेट इलेक्टोरेट क्या था, देखिए जब आजकल का नियम क्या है, जब हम लोग इलेक्शन के अंदर जाते हैं तो कोई भी एक व्यक्ति खड़ा होता है, जैसे 4-5 लोग मान लीजिए खड़े हो गए, तो उनको वोट देने का अधिकार सभी को होता है और सभी लोग वोट देकर उसको किसी एक व्यक्ति को जिता देते हैं। लेकिन सेपरेट इलेक्टोरेट का मतलब होता है, पृथक निर्वाचन का मतलब ये होता है कि उसी कम्युनिटी का व्यक्ति चुनाव लड़ेगा और उसी कम्युनिटी का व्यक्ति उसको वोट दे सकता है। यानी कि Muslim member were to be elected only by the Muslim voter, यानी जो एक मुस्लिम व्यक्ति जो, जो चुनाव लड़ रहा होगा उसको कौन इलेक्ट कर सकता है, केवल मुस्लिम व्यक्ति, उसको कोई हिंदू या कोई दूसरे कम्युनिटी का व्यक्ति, सिख, ईसाई, वो उसे वोट नहीं दे सकता था। और इसी तरीके से पहली बार ये जो सेपरेटिज्म का जो सीड था ये इंडिया में ये लगा दिया गया। और इसी वजह से कहा जाता है कि जो हमारा ये जो मिंटो है ये फादर ऑफ कम्युनल इलेक्टोरेट इनको कहा जाता है, ठीक है ना। और कम्युनलिज्म को लीगलाइज कर दिया गया इंडिया में किस एक्ट के द्वारा, 1909 के एक्ट के द्वारा, ठीक। और ये मिंटो मॉर्ले रिफॉर्म जो था, इसको एक तरीके से उन्होंने तो रिफॉर्म कहा गया, लेकिन एक्चुअली में ये रिफॉर्म नहीं था। इन्होंने किसी भी तरीके से पार्लियामेंट्री सिस्टम को यहाँ पर इंट्रोड्यूस करने का प्रयास नहीं किया है, ठीक है ना। और जो फाइनल डिसीजन था सभी मैटर्स में, वो जो एग्जीक्यूटिव के ही हाथों में अभी भी था, या लेजिस्लेचर या जो रिप्रेजेंटेटिव हुआ करते थे जनता के, उनके हाथों में अभी भी इतनी पावर नहीं थी। चलिए इसके बाद हमें नेक्स्ट क्लास में बात करना है Govt of India Act 1919 की। आज की क्लास में हम लोग इतना ही रखते हैं, नेक्स्ट क्लास में हम लोग इसके आगे की बात करेंगे। आज के लिए आपको जुड़ने के लिए बहुत ही बहुत धन्यवाद। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।